एक अति महत्वपूर्ण टॉपिक है, उसको हम कंप्लीट करने वाले हैं। और यहाँ से देखो क्वेश्चन बनने के पूरे पूरे चांस हैं, हंड्रेड परसेंट यहाँ से क्वेश्चन बनेगा, ठीक है। ये बात अपने दिमाग में फिक्स कर लो। आज मैं जो ये वीडियो बना रहा हूँ, जो ये हम आज जो टॉपिक कंप्लीट करने वाले हैं, यहाँ से पूरे पूरे चांस हैं कि एक क्वेश्चन यहाँ से हर हाल में बनेगा, ठीक है। तो सभी के सभी एक बार जल्दी जल्दी लाइव आ जाओ। कल इसी वजह से क्लास नहीं चली थी क्योंकि कल मैंने ये लॉस का पढ़ाना था, आपको भी पता है कि कल लॉस वाला कंप्लीट करवाना था, लेकिन जो मैंने पहले तैयार कर रखा था वो कुछ अलग तरीके से था। अलग तरीका क्या था, उसमें मैंने केवल लॉस को अलग, वेबर को अलग किया था। तो वो सिचुएशन क्या करती है, थोड़ा सा डाउट पैदा कर देती है कि कैसे क्या किस तरीके से समझेंगे। लेकिन आज मैं जो ये वीडियो लेके आया हूँ ना, इसमें आपका जो कंफ्यूज है, जो डाउट है ना, वो हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से मैंने इसको तैयार किया इस टॉपिक को आज। तो मेरे को तो लगता है कि आपको कोई भी डाउट, कोई भी कंफ्यूज रहेगा नहीं जब आप इसको देख लोगे उसके बाद में। और अब हम अपनी क्लास की शुरुआत करते हैं। तो देखो एक बार जल्दी जल्दी लाइव आ जाओ सभी के सभी, आगे कोई भी क्लास मिस नहीं होगी, ये बिल्कुल कंफर्म है। Vinita ji hello, hello sir, Vinita ji hello. तो जल्दी जल्दी एक बार लाइव आ जाओ सभी के सभी। और चलो अब हम अपने टॉपिक की शुरुआत करते हैं। इससे पहले हमारा वेबर का हो चुका है, इसके अलावा हमने पढ़ लिया कि जो इंडस्ट्रियल ज्योग्राफर है उनके बारे में मैंने एक वीडियो बना दिया, वेबर के बारे में बना दिया, इंडस्ट्री क्या होती है, इंडस्ट्री से रिलेटेड जो कीवर्ड होते हैं उनके बारे में मैंने एक वीडियो बना दिया। और इस तरीके से जो इंडस्ट्रियल ज्योग्राफी है वो हमारा बिल्कुल लास्ट पड़ाव में आ चुका है। औद्योगिक प्रदेश और हैं वो भी पढ़ना बाकी है। तो देखो औद्योगिक प्रदेश में हम क्या करेंगे, उसमें औद्योगिक प्रदेश में यदि हम बुक के टाइप से पढ़ेंगे तो बहुत लंबा टॉपिक है और साथ ही साथ वहां से मेरे को लगता नहीं कि कोई ऑथेंटिक क्वेश्चन बन पाएगा। तो हम क्या करेंगे, जितने भी औद्योगिक प्रदेश हैं, कौन सा प्रदेश एरिया है, वहां पर कौन सा उद्योग है, उनकी मैं एक टेबल बनाऊंगा और उस टेबल के माध्यम से मैं उसको कंप्लीट करवा दूंगा। अब वो मैं कब करवाऊंगा, तो देखो उसको अब भी हम अब भी नहीं कंप्लीट करवाएंगे, उसको हम ज्यादा बेस्ट रहेगा जब उसको हम पेपर के पास में पढ़ेंगे, जब पेपर बिल्कुल पास में आ जाएगा और या फिर हमारा सिलेबस जब कंप्लीट हो जाएगा उस टाइम पढ़ेंगे, क्योंकि वो कंफ्यूज करने वाली चीजें हैं जिनसे कि आपके सारे के सारे डाउट क्लियर हो जाएँगे। ठीक है, तो अब हम बात करते हैं आज इंडस्ट्रियल ज्योग्राफी की ये लास्ट क्लास समझो। तो सबसे पहले मैं बताऊँ लॉस का सिद्धांत। देखो लॉस का जो सिद्धांत था ना, सबसे पहले तो इसकी एक बात ध्यान रखो कि लॉस का सिद्धांत वेबर का जो सिद्धांत था न्यूनतम परिवहन लागत, उसके जस्ट विपरीत था। मैं दोबारा से रिपीट कर रहा हूं ये बात कि लॉस का जो सिद्धांत था वो वेबर का सिद्धांत, वेबर का सिद्धांत कौन सा था, न्यूनतम परिवहन लागत, उससे जस्ट विपरीत था। लॉस का सिद्धांत वेबर के सिद्धांत न्यूनतम परिवहन लागत से विपरीत था। लॉस महोदय ने एक पुस्तक लिखी थी जिसका नाम था द इकोनॉमिक्स ऑफ लोकेशन। ठीक है, द इकोनॉमिक ऑफ लोकेशन 1940 में लॉस महोदय के द्वारा पुस्तक लिखी गई थी और जिसमें इन्होंने बाजार क्षेत्र विचारधारा का प्रतिपादन किया था। देखो एक चीज और बता दूं मैं, लॉस महोदय को हम इंडस्ट्रियल ज्योग्राफी में भी पढ़ेंगे और लॉस महोदय को हम जब नगरीय भूगोल पढ़ेंगे तो उसमें जब हम क्रिस्टोलर के बारे में पढ़ेंगे तो क्रिस्टोलर के साथ साथ भी हम लॉस महोदय को पढ़ेंगे। यहाँ पर लॉस महोदय ने कुछ अलग बात बोली है, वहां पर लॉस महोदय ने कुछ अलग बात बोली है, तो उन दोनों को हम आपस में कंपेयर करते हुए पढ़ेंगे। यहाँ पर हम कंपेयर कर रहे हैं किस किस को, वेबर को, लॉस को। वहां पर हम कंपेयर करेंगे क्रिस्टोलर को और लॉस को। ठीक है, यहाँ पर लॉस महोदय ने जो सिद्धांत दिया है वो दिया है उद्योगों की अवस्थिति के संबंध में। लॉस महोदय ने अध्ययन किया था यहाँ पर कि उद्योगों को कहाँ पर अवस्थित करना चाहिए, उद्योगों की कहाँ पर स्थापना करनी चाहिए, और इस संबंध में लॉस महोदय ने अध्ययन किया और एक थ्योरी का प्रतिपादन कर दिया जिसका नाम था बाजार क्षेत्र विचारधारा। ठीक है, तो ध्यान रहे लॉस महोदय के द्वारा एक पुस्तक लिखी गई थी द इकोनॉमी ऑफ लोकेशन 1940 में, और इस पुस्तक में इन्होंने बाजार क्षेत्र विचारधारा का प्रतिपादन किया था। तो ये भी आपको क्लियर होना चाहिए। देखो सबसे पहले बात, ये बुक आपको याद होनी चाहिए, साथ ही साथ ये भी याद होना चाहिए कि ये बुक कब लिखी गई थी, क्योंकि इस टाइप से भी क्वेश्चन बनता है कि द इकोनॉमी ऑफ लोकेशन पुस्तक कब लिखी गई थी। दूसरे टाइप से क्वेश्चन बनता है कि बाजार क्षेत्र विचारधारा का प्रतिपादन कब किया गया था। तो इन दोनों का आंसर बिल्कुल सेम है, 1940। लॉस महोदय ने 1940 में बाजार क्षेत्र विचारधारा का प्रतिपादन किया था अपनी पुस्तक द इकोनॉमी ऑफ लोकेशन में। तो ये तीन चार बातें थी यहाँ पर जो आपकी क्लियर हो गई होंगी।
अब हम थोड़ा आगे पढ़ते हैं। देखो, बाजार की स्थापना के संबंध में, बाजार की स्थापना के संबंध में हम यहाँ पर बात करेंगे लोस के और वेबर के विचारों के बारे में कि बाजार की स्थापना के संबंध में वेबर महोदय का विचार क्या है और लोस का विचार क्या है। सबसे पहले हम कवर करते हैं वेबर के विचारों के बारे में। वेबर के अनुसार उद्योग न्यूनतम परिवहन लागत वाले स्थान पर स्थापित किया जाता है। वेबर महोदय का मानना है कि उद्योग वहां पर स्थापित होता है जहां पर जो परिवहन लागत है वो सबसे कम होती है। ठीक है, क्योंकि वेबर महोदय की जो थ्योरी है वो सबसे ज्यादा डिपेंडेड है न्यूनतम परिवहन लागत पर, और इसी के बेस पर इस थ्योरी का नाम रख दिया गया था न्यूनतम परिवहन लागत सिद्धांत। ठीक है, तो न्यूनतम परिवहन लागत सिद्धांत वेबर का था और वेबर के अनुसार उद्योग वहां पर स्थापित किया जाएगा जहां पर परिवहन लागत बिल्कुल न्यूनतम होगी। दूसरी साइड लोस महोदय, मैंने स्टार्ट में एक लाइन बोली थी कि लोस महोदय का जो सिद्धांत है वो वेबर का जो न्यूनतम परिवहन लागत सिद्धांत है उससे जस्ट विपरीत है। तो जस्ट विपरीत है तो सीधी सी बात है, वेबर महोदय बात कर रहा है कि उद्योग वहां पर स्थापित किया जाएगा जहां पर न्यूनतम परिवहन लागत है। तो इसके विपरीत क्या बात होगी? इसके विपरीत ये बात होगी कि लोस महोदय मानता है, लोस महोदय ने माना है कि उद्योग की जो स्थापना है ना वो न्यूनतम परिवहन लागत से किसी भी तरीके से प्रभावित नहीं होती। वेबर महोदय मानता है कि उद्योग की स्थापना वहां पर होगी जहां पर न्यूनतम परिवहन लागत है, और इसके विपरीत लोस महोदय मानते हैं कि उद्योग की स्थापना पर न्यूनतम परिवहन लागत का कोई प्रभाव नहीं पड़ता। ठीक है, लोस महोदय का क्या मानना है कि उद्योग की स्थापना पर न्यूनतम परिवहन लागत का कोई प्रभाव नहीं पड़ता। ठीक है, तो ये दोनों आपस में कंपेयर करके आप याद कर सकते हैं। वेबर महोदय के अनुसार उद्योग वहां पर स्थापित होते हैं जहां पर परिवहन लागत न्यूनतम होती है। दूसरी साइड लोस महोदय कहता है कि भाई उद्योग की स्थापना पर न्यूनतम परिवहन लागत का कोई प्रभाव नहीं पड़ता। ठीक है, तो यहां तक आपका ये डाउट क्लियर हो गया होगा। प्रगति शर्मा, जीवन यादव, दीपा स्वामी, ममता, विनीता, आप सभी का हेलो हाय हेलो हाय चल रहा है, चलो कोई ना। उसके बाद हम थोड़ा आगे चलते हैं और मैं यहाँ पर बताता हूं आपको। देखो लोस महोदय के अनुसार, भाई लोस महोदय ने एक बात तो बोल दी कि उद्योग वहां पर स्थापित, लोस महोदय ने कहा कि भाई उद्योग की स्थापना पर परिवहन लागत का कोई प्रभाव नहीं पड़ता। तो भाई लोस के अकॉर्डिंग उद्योग कहां पर स्थापित किया जाना चाहिए? तो लोस महोदय ने कहा कि उद्योग वहां पर स्थापित किया जाना चाहिए जहां पर कुल लागत और कुल आय के बीच में अधिकतम अंतर हो।
ठीक है, लॉस महोदय के अनुसार उद्योग को वहाँ पर स्थापित करना चाहिए जहाँ पर अधिकतम आय, सॉरी, जहाँ पर कुल लागत और कुल आय के बीच में अधिकतम अंतर हो। ठीक है, वहाँ पर उद्योग की स्थापना करनी चाहिए। तो लॉस महोदय के अनुसार उद्योग कहाँ पर स्थापित करना चाहिए? जहाँ पर, कहाँ पर, जहाँ पर कुल लागत और कुल आय के बीच में अधिकतम अंतर हो। सपोज that आय आ रही है कितनी, आय माना कहीं पर दस हजार रुपए आ रही है, जबकि वहाँ पर लागत मात्र दो हजार है। ठीक है, तो क्या हो रहा है यहाँ पर अंतर अधिक आठ हजार का हो रहा है। दूसरी कंडीशन, आय आ रही है दस हजार की, लेकिन इसमें आठ हजार की लागत आ रही है। ठीक है, ये दो सिचुएशन है। तीसरी सिचुएशन और बना देता हूं, दस हजार, यहां पर लागत आ रही है पांच हजार की। ये मैंने तीन सिचुएशन बना दी। अब आप खुद बताओ कि आप अपनी इंडस्ट्री, अपनी फैक्ट्री को कहां पर लगाओगे? यहां पर लगाओगे, यहां पर लगाओगे या फिर यहां पर लगाओगे? तो देखो लॉस महोदय के अनुसार उद्योग कहां पर स्थापित किया जाएगा? यहां पर किया जाएगा, क्योंकि यहां पर क्या है, आय और लागत के बीच में अधिक अंतर है, और जब आय और लागत के बीच में अधिक अंतर आता है तो वहां पर बेनिफिट ज्यादा होता है, वहां पर प्रॉफिट ज्यादा होता है। तो इस वाली सिचुएशन में आठ हजार का प्रॉफिट हो रहा है, यहाँ पर दो हजार का प्रॉफिट हो रहा है और यहाँ पर पांच हजार का प्रॉफिट हो रहा है। तो उद्योग कहाँ पर स्थापित किया जाएगा? यहाँ पर किया जाएगा, क्योंकि यहाँ पर पूरे पूरे आठ हजार का प्रॉफिट हो रहा है। ठीक है, और ये बात किसने बोली थी? लॉस महोदय ने। ठीक है, अब इसके बाद हम बात करते हैं वेबर और लॉस दोनों ने क्या किया था। सर आपकी NET JRF की स्पेशल बुक कब आ रही है? देखो NET JRF वाली अभी जो बुक है वो ये समझो जून में आएगी, इस वाले पेपर के लिए नहीं आ पाएगी जून में, ये समझो जून जून में कंप्लीटली रूप से आ जाएगी और बहुत शानदार तरीके से मैं उसको लिखने की कोशिश कर रहा हूँ। पहले मैंने अप्रैल के लिए डिसाइड किया था, फिर पब्लिकेशन की वजह से वो जून में हो गया पोस्टपोन। तो वेबर और लॉस में महोदय ने कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स का प्रयोग किया था, जिसका मैं यहाँ पर आपके साथ चर्चा करने वाला हूँ। सबसे पहले हम बात करते हैं वेबर महोदय ने स्थानीकरण त्रिभुज, भार त्रिभुज या प्रादेशिक त्रिभुज, इन शब्दों का प्रयोग किसने किया था? वेबर महोदय ने किया था। मांग शंकु शब्द का प्रयोग किसने किया था? लॉस महोदय ने किया था। तो आपको पता होना चाहिए मांग शंकु लॉस महोदय से संबंधित है, जबकि स्थानीकरण त्रिभुज या भार त्रिभुज या प्रादेशिक त्रिभुज ये वेबर महोदय से संबंधित है। अब इनमें क्या-क्या बात की गई है वो मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं। सबसे पहले हम स्थानीकरण त्रिभुज, भार त्रिभुज या प्रादेशिक त्रिभुज के बारे में बात करते हैं कि जब आ, इन्होंने सर स्क्रीन क्लियर नहीं आ रही जी, आप अपना जो नेट है उसको बढ़ाओ, जो वीडियो क्वालिटी है उसको 360 पर करो, 100% क्वालिटी अच्छी आएगी। तो वेबर महोदय ने क्या बताया था? वेबर महोदय ने उद्योगों की स्थापना के बारे में बताया था और उन्होंने बताया था कि यदि एक कच्चा माल, वो मैंने वहाँ पर बता दिया था वेबर के थ्योरी में, यहाँ पर मैं पूरा डिटेल से नहीं बता पाऊँगा क्योंकि फिर बहुत लंबा टाइम लग जाएगा। तो एक बार यदि आपको समझ में ना आए तो वेबर का थ्योरी देख लेना, 100% आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो हम यहीं से कंटिन्यू करते हैं। वेबर महोदय ने बताया कि जब दो कच्चे माल हो, ठीक है, जब दो कच्चे माल हैं साथ ही साथ एक बाजार है, ठीक है, कच्चे माल दो है एक बाजार है, तो उस स्थिति में उद्योग को कहाँ पर स्थापित करना चाहिए? ठीक है भाई, दो कच्चे माल हैं और एक बाजार है, टोटल तीन कंडीशन हो गई। एक कच्चा माल यहाँ पर है, एक कच्चा माल यहाँ पर है, यहाँ पर बाजार है, ये मार्केट है, ये रो फर्स्ट है, ये रो सेकंड है और ये मार्केट है। तो अब इस स्थिति में उद्योग को कहाँ पर स्थापित करें? कच्चे माल फर्स्ट के निकट करें या कच्चे माल सेकंड के निकट करें या बाजार के निकट करें? ये स्थिति क्या थी? कंफ्यूज वाली थी। तो इस समस्या का समाधान करने के लिए वेबर महोदय ने क्या किया, एक स्थानीयकरण त्रिभुज, भार त्रिभुज या प्रादेशिक त्रिभुज की संकल्पना दे दी। उन्होंने कह दिया कि यदि दो कच्चे माल हैं और एक बाजार है और इन तीनों के बीच में उद्योग को स्थापना, उद्योग की स्थापना को लेकर कंफ्यूज बना हुआ है, तो आप अपने कंफ्यूज को दूर करने के लिए स्थानीयकरण त्रिभुज या भार त्रिभुज का प्रयोग कर सकते हैं। ठीक है, ये था स्थानीयकरण त्रिभुज या भार त्रिभुज के बारे में। मेरा नहीं निकल रहा नेट, ज्योग्राफी 5 बार हो गया, नेट नहीं निकल पा रहा आपका। नेट में तो कोई बड़ा इशू है नहीं, लोगों का तो जेरफ निकलता है धड़ाधड़ धड़ाधड़ तरीके से। मांग शंकु में क्या है? लॉश ने वस्तु की मांग से संबंधित बाजार क्षेत्र के विचार को मांग शंकु से समझाया था। ठीक है, लॉश ने वस्तु की मांग से संबंधित जो बाजार क्षेत्र है, भाई कोई भी वस्तु है उस वस्तु की जो मांग है, भाई जैसे एक वस्तु है, इस वस्तु की मांग इस वाले एरिया में पूरे में, जैसे आपने देखा होगा, आप यदि हरियाणा से हो तो वहाँ पर कुछ और चीज फेमस है खाने की, राजस्थान में हो यहाँ पर कुछ और चीज खाने की फेमस है, आप गुजरात में चले जाओगे वहाँ पर कुछ और खाने की चीज फेमस है। ऐसे ही आप कपड़ों में देख सकते हो। तो कोई भी वस्तु है और उस वस्तु की डिमांड जिस एरिया में है, ठीक है, उस वस्तु की डिमांड जिस एरिया में है, इसको समझाने के लिए लॉश महोदय ने क्या किया था, मांग शंकु शब्द का प्रयोग किया था। तो लॉश ने वस्तु की मांग से संबंधित बाजार क्षेत्र के विचार को समझाने के लिए मांग शंकु का प्रयोग किया था। अब इसके अलावा अगला पॉइंट आता है आइसोडोपेन। वेबर महोदय ने आइसोडोपेन और क्रांतिक आइसोडोपेन, इन दो संकल्पनाओं का प्रयोग किया था। वेबर महोदय ने आइसोडोपेन और क्रांतिक आइसोडोपेन की संकल्पना का प्रयोग किया था। और ध्यान रहे, आइसोडोपेन और क्रांतिक आइसोडोपेन ये दोनों आपको बहुत अच्छे से पता होना बहुत जरूरी है, क्योंकि यहाँ से ऑलमोस्ट क्वेश्चन बनता रहता है। तो मैं सबसे पहले समझाता हूँ कि आइसोडोपेन क्या होता है। न्यूनतम परिवहन लागत, ध्यान से सुनना, यदि आप थोड़ा सा दिमाग लगाकर सुनोगे तो हर हाल में बिना समझाए हुए समझ में आ जाएगा। न्यूनतम परिवहन लागत स्थान से, न्यूनतम परिवहन लागत वाले स्थान से इकाई दूरी में वृद्धि के साथ जिन स्थानों पर परिवहन मूल्य में इकाई वृद्धि होती है उन स्थानों को मिलाने वाली काल्पनिक रेखा को आइसोडोपेन कहा जाता है। अब मैं आपको एक डायग्राम से इसको समझाने की कोशिश करता हूं। ठीक है, सपोज that ये एक लाइन है, ठीक है, ये न्यूनतम परिवहन, न्यूनतम परिवहन लागत वाले स्थानों को मिलाने वाली क्या है, एक रेखा है। ठीक है, ये क्या है, न्यूनतम परिवहन लागत वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा है। इस रेखा पर जितने भी स्थान वो सारे के सारे कैसे हैं, बिल्कुल न्यूनतम परिवहन लागत वाले हैं। ठीक है, अब इस रेखा से इकाई दूरी पर कोई भी एक इकाई, जैसे एक किलोमीटर मान लिया, दो किलोमीटर मान लिया, तीन किलोमीटर मान लिया, हम एक किलोमीटर का एग्जाम्पल लेके चलते हैं। इस रेखा से एक किलोमीटर चलने पर, ठीक है, परिवहन लागत में क्या होती है, उसी दर से समान वृद्धि होती है। ठीक है, हम इस आइसोडोप, इस न्यूनतम परिवहन लागत वाले जो स्थानों वाली रेखा है उससे हम एक किलोमीटर आगे की ओर चले और हम एक किलोमीटर आगे की ओर चल रहे हैं तो उसी दर में क्या हो रहा है, इसकी जो परिवहन, जो व्यय, जो परिवहन व्यय उसमें उसी हिसाब से वृद्धि हो रही है। तो इन स्थानों को मिलाने वाली रेखा को क्या कहते हैं, आइसोडोपेन कहते हैं। एक शब्द में आप ऐसे याद कर सकते हो, न्यूनतम परिवहन लागत वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा को आइसोडोपेन कहते हैं, या न्यूनतम परिवहन लागत स्थान से इकाई दूरी पर समान परिवहन मूल्य में वृद्धि वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा को काल्पनिक को आइसोडोपेन कहते हैं। दोबारा से मैं समझा देता हूं, ये कोई रेखा है और इस रेखा पर ये वो स्थान है जहाँ पर बिल्कुल न्यूनतम परिवहन लागत है।
इन स्थानों से हम एक एक किलोमीटर आगे की ओर चले, ठीक है, एक एक किलोमीटर आगे की ओर चले और अब समान एक एक किलोमीटर आगे की ओर चल रहे हैं और समान तरीके से परिवहन मूल्य में वृद्धि हो रही है। तो समान परिवहन मूल्य में वृद्धि वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा को क्या कहते हैं? आइसोडोपेन कहते हैं। भाई यहाँ पर एक किलोमीटर को चलाने में, फिर मैं एक एग्जांपल से समझा रहा हूँ। ये न्यूनतम परिवहन लागत वाले स्थान है, ये हमने एक किलोमीटर चला, ठीक है, ये इस तरीके से एक किलोमीटर चले। यहाँ पर पांच रुपए खर्च आ रहा है, यहाँ पर पांच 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 रुपए का खर्च आ रहा है, ठीक है। तो इन बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा को क्या कहते हैं? आइसोडोपेन कहते हैं। अब आ जाता है क्रांतिक आइसोडोपेन के बारे में। ऐसा आइसोडोपेन जहां पर, ऐसा आइसोडोपेन जहां परिवहन मूल्य की अधिकता के बावजूद श्रम लागत या तकनीकी दक्षता के कारण कुल लागत में कमी आ जाती है। भाई साहब क्रांतिक आइसोडोपेन में बात की जाती है कि एक ऐसा आइसोडोपेन जहां पर परिवहन लागत की अधिकता, जहां पर परिवहन लागत बहुत ज्यादा है लेकिन श्रम लागत और तकनीकी दक्षता, तकनीकी बहुत अच्छी वाली है, श्रम लागत बहुत कम आ रही है और श्रम लागत के कम आने या तकनीकी दक्षता बहुत अच्छी होने के कारण ओवरऑल लागत क्या है, कम है। तो उन स्थानों को मिलाने वाली रेखा को क्रांतिक आइसोडोपेन कहते हैं। दोबारा से मैं समझाने की कोशिश करता हूं। भाई कुछ ये स्थान है, ठीक है, और ये वो स्थान है जहां पर परिवहन लागत तो बहुत ज्यादा है लेकिन परिवहन लागत, ट्रांसपोर्ट लागत क्या है, बहुत ज्यादा है, लेकिन श्रम लागत, लेबर लागत है, जो श्रम लागत है क्या है, बहुत कम है। तो परिवहन लागत बहुत ज्यादा है, श्रम लागत बहुत कम है, तो क्या होगा, ओवरऑल जो लागत है वो क्या आएगी, न्यूनतम आएगी, क्योंकि भाई परिवहन लागत ज्यादा है तो श्रम लागत कम है, तो ओवरऑल लागत कम आएगी। तो इन स्थानों को मिलाने वाली रेखा को क्या कहते हैं, क्रांतिक आइसोडोपेन कहते हैं। तो यहाँ पर आप चाहे श्रम लागत कर लो, चाहे फिर आप तकनीकी दक्षता कह दो, अच्छी तकनीकी है तो भी ओवरऑल लागत कम आ जाती है, ठीक है। आपके पास नई नई मशीन है जो बहुत अच्छा प्रोडक्ट बना रही है, बहुत अच्छी संख्या में प्रोडक्ट बना रही है, बहुत ज्यादा संख्या में प्रोडक्ट बना रही है, तो ओवरऑल लागत अपने आप ही कम आ जाएगी। क्रांतिक आइसोडोपेन न्यूनतम लागत का स्थान होता है। जो क्रांतिक आइसोडोपेन होता है वो न्यूनतम लागत का स्थान होता है। लॉश के सिद्धांत की कुछ मान्यताएं जिसको मैं आपको पढ़ के बता देता हूं। जनसंख्या का समान वितरण और समान परिवहन सुविधा।
जनसंख्या का समान वितरण है, समान परिवहन सुविधाएँ हैं। लोस ने दूसरी मान्यता मानी कि प्रत्येक व्यक्ति अधिकतम लाभ प्राप्त करने को तत्पर रहता है। लोस महोदय का मानना है कि हर व्यक्ति अधिकतम लाभ चाहता है, हर व्यक्ति कोशिश करता है कि उसको ज्यादा बेनिफिट मिले। तीसरा पॉइंट आता है कि उक्त स्थिति में उत्पादन, आपूर्ति क्षेत्र, विक्रय क्षेत्र लघुत्तम होते हैं। भाई उत्पादन क्षेत्र, आपूर्ति क्षेत्र और विक्रय क्षेत्र ये क्या होते हैं? बिल्कुल छोटे होते हैं। किसी एक उत्पादक को असामान्य लाभ प्राप्त करने की संभावना न रहे, ऐसा तभी होगा जब असामान्य लाभ का अवसर मिलते ही पूर्ण प्रतिस्पर्धा उत्पन्न हो जाए। यहाँ पर मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ कि भाई कोई भी उत्पाद है और उसको बहुत अच्छा वाला प्रॉफिट नहीं हो रहा, तो उसको बहुत अच्छा वाला प्रॉफिट नहीं हो पा रहा, उसका एक कारण ये भी हो सकता है, आपने फैक्ट्री खोली, मान सपोज that आपने बिस्किट की फैक्ट्री खोली, ठीक है, और आपकी फैक्ट्री जैसे ही बहुत अच्छे से चलने वाली थी, तुरंत यहाँ पर दस और फैक्ट्री खुल गई, ठीक है। जब आपकी अकेली फैक्ट्री थी तो उस पूरे एरिया में केवल आपकी फैक्ट्री सप्लाई कर रही थी, तो वो महँगा प्रोडक्ट भी बेच रही थी, साथ ही साथ में बहुत ज्यादा प्रोडक्ट भी बेच रही थी। लेकिन अब यहाँ पर दस फैक्ट्रियाँ हैं, अब आपका यहाँ पर कंपटीशन होगा टोटल ग्यारह फैक्ट्रियों से, तो आपको प्रोडक्ट भी सस्ता बेचना पड़ेगा और आपका प्रोडक्ट भी कम बिकेगा। तो इस स्थिति में क्या होगी, जो आपकी इंडस्ट्री है वो क्या होगी, कम प्रॉफिट में जाएगी, ठीक है। बाजार क्षेत्र की सीमा पर स्थित उपभोक्ता निकटतम उत्पादों में से ही क्रय करने के लिए तत्पर होता है, ठीक है। हर व्यक्ति चाहता है कि वो अपने आसपास के क्षेत्र से ही वस्तुओं को खरीदे, ये बात भी लोस महोदय ने मानी है। बाजार क्षेत्र की सीमा पर स्थित उपभोक्ता निकटतम उत्पादकों से ही क्रय करने के लिए तत्पर होता है। इस लाइन का मतलब है कि हर व्यक्ति अपने निकटतम जो भी, अ, बाजार होता है, निकटतम कोई भी शॉप होती है, वहीं से खरीदने की कोशिश करता है। लोस के अनुसार बाजार क्षेत्र का आकार मांग शंकु से प्राप्त बाजार क्षेत्र का आकार षटकोणीय होता है, ठीक है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि लोस महोदय के अनुसार बाजार क्षेत्र का जो आकार होता है ना, वो कैसा होता है, षटकोणीय होता है, छह भुजाओं वाला होता है, इस तरीके से, ठीक है। कैसे होता है, इस तरीके से होता है, छह भुजाओं वाला होता है। तो लोस महोदय के अनुसार जो, अ, मांग शंकु होता है, जो बाजार क्षेत्र होता है, उसका आकार कैसा होता है, षटकोणीय होता है, छह भुजाओं वाला होता है। ये बात आप स्पेशली ध्यान रखना, क्योंकि पेपर वाला कंफ्यूज कर देता है, यहाँ पर अष्टकोणीय डाल देता है, फिर हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि अष्टकोणीय या षटकोणीय। षटकोणीय आपको अच्छे से याद रखना है। बाजार का आदर्श षटकोणीय प्रतिरूप मधुमक्खी के छत्ते के समान दिखाई देता है।
जो ये बाजार का आदर्श षटकोणीय प्रतिरूप है वो मधुमक्खी के छत्ते के समान दिखाई देता है। ठीक है, तो अब एक बार कमेंट करके बता दो सभी के सभी कि लॉश का और वेबर का ये जो मैं आज समझाया हूं वो आपको अच्छे से समझ में आया कि नहीं आया। प्लीज जल्दी जल्दी सभी के सभी कमेंट सेशन में कमेंट करके बताएं। और देखो यहाँ पर ये, अ, स्मिथ और हुबर का है, तो स्मिथ और हुबर के में देखो एक कॉमन सी मैं बात बता दूं, यदि आप पेपर ओरिएंटेड चलते हो, एग्जाम का केवल एग्जाम को टारगेट लेके चलते हो कि हमें केवल एग्जाम पास करना है, तो यहाँ से ज्यादा चीजें याद नहीं करनी, केवल फिक्स फिक्स चीजें याद करनी है। डी एम स्मिथ का सीमांत अवस्थिति की विचारधारा, तो सबसे पहले तो ये ध्यान रख लो कि सीमांत अवस्थिति की विचारधारा किसने दी थी, स्मिथ महोदय ने दी थी। वर्ष 1971 में स्मिथ द्वारा एक पुस्तक लिखी गई थी जिसका नाम था इंडस्ट्रियल लोकेशन, औद्योगिकी अवस्थिति। ठीक है, 1971 में स्मिथ महोदय के द्वारा एक पुस्तक छापी गई थी जिसका नाम था औद्योगिक अवस्थिति या इंडस्ट्रियल लोकेशन। और इस पुस्तक में बहुत सारे जो भी विद्वान थे जो कि उद्योगों के, अ, स्थापना के संबंध में जो सिद्धांत दिए थे उन सभी का क्या था, संश्लेषण था। इस प्रकार के सिद्धांत के प्रतिपादन का मुख्य उद्देश्य, जो डी एम स्मिथ का जो सिद्धांत था इसके प्रतिपादन का मुख्य उद्देश्य था कि वास्तविक जगत में औद्योगिक स्थल का चुनाव करते समय आर्थिक सीमाओं का निरूपण किया जा सके। अतः इसमें स्मिथ ने औद्योगिकी अवस्थिति में समन्वित औद्योगिक संश्लिष्ट प्रतिरूप को स्थापित करने का प्रयास किया था। ठीक है, तो आपको एक तो ये चीज याद रखनी है और आपको एक ये चीज याद रखनी है, स्मिथ ने औद्योगिक अवस्थिति में समन्वित औद्योगिक संश्लिष्ट प्रतिरूप को स्थापित करने का प्रयास किया था। आपको ये लाइन भी अच्छे से थोड़ा याद रखना है। स्मिथ ने अपने सिद्धांत को निरूपित करने के लिए क्षेत्रीय लागत वक्र रेखा या क्षेत्रीय आय वक्र रेखा का सहारा लिया था। ठीक है, तो ये वाली लाइन भी आपको बहुत याद करनी है बहुत अच्छे से। इसके ऊपर आप चाहो जितनी लाइन खींच लो, बहुत महत्वपूर्ण लाइन है ये कि स्मिथ ने अपने सिद्धांत को निरूपित करने के लिए क्षेत्रीय लागत वक्र रेखा या क्षेत्रीय आय वक्र रेखा का सहारा लिया था। ठीक है, मैं दोबारा से रिपीट कर रहा हूं कि स्मिथ ने अपने सिद्धांत को निरूपित करने के लिए क्षेत्रीय लागत वक्र रेखा या क्षेत्रीय आय वक्र रेखा के सहारे की सहायता ली थी। तो क्वेश्चन बन जाता है कि क्षेत्रीय लागत वक्र रेखा या क्षेत्रीय आय वक्र रेखा का संबंध किससे है, वो है स्मिथ महोदय से।
क्षेत्रीय लागत वक्र रेखा जहाँ किसी दिए हुए बिंदु से बढ़ती दूरी के अनुसार उत्पादन के साधनों को एकत्रित करने उत्पादन प्रक्रिया में व्यय को दर्शाता है। ठीक है, ये बात भी आपको ध्यान में रखनी है कि इसमें जो क्षेत्रीय लागत वक्र रेखा है ये किसी बिंदु से बढ़ती दूरी के अनुसार उत्पादन के साधनों को एकत्रित करने और उत्पादन प्रक्रिया का जो व्यय है, जो खर्चा है, उसको दिखाती है। क्षेत्रीय आय वक्र रेखा किसी बिंदु विशेष से बढ़ती हुई दूरी के साथ उत्पादित वस्तुओं की मांग तथा उसके अनुसार आय में होने वाली विभिन्नता को दर्शाती है। स्मिथ ने बताया कि क्षेत्रीय लागत वक्र या क्षेत्रीय आय वक्र के तत्वों की अंत प्रक्रिया से ही उत्पादन स्थल का निर्माण, निर्धारण होता है। औद्योगिक उत्पादन का सर्वोत्तम स्थल वही होगा जहाँ कुल आय कुल लागत की तुलना में अधिकतम होगा। तो भाई लोगों, ये बात आप अंडरलाइन कर लो और इस लाइन के ऊपर आप चाहो जितनी लाइन खींच लो आप, ठीक है, बहुत महत्वपूर्ण है। वेबर की मैंने महत्वपूर्ण बता दी। ऐसे वेबर ने बताया था कि उद्योग वहाँ स्थापित होगा जहाँ पर न्यूनतम परिवहन लागत है। लोस ने बताया कि उद्योग वहाँ स्थापित होगा जहाँ पर कुल आय और कुल लागत के बीच में अधिकतम अंतर होता है। और यहाँ पर स्मिथ महोदय ने बता दिया कि उद्योग वहाँ स्थापित होगा जहाँ कुल आय और कुल लागत की तुलना में अधिकतम होगी। क्या होगी? जहाँ पर कुल आय है जो कुल लागत से अधिक होगी। तो वेबर महोदय का, सॉरी, स्मिथ महोदय का और लोस महोदय का जो ये विचार है ना, वो बिल्कुल एक दूसरे से मेल खाता हुआ है। लेकिन आपको ये ध्यान रखना है मेरे प्यारे साथियों कि लोस महोदय ने, लोस महोदय ने कहा था कि उद्योग वहाँ स्थापित होगा जहाँ पर कुल लागत और कुल आय के बीच में अधिक अंतर है। स्मिथ महोदय ने कहा है कि उद्योग वहाँ स्थापित होगा जहाँ पर कुल आय कुल लागत की तुलना में अधिक होगी। जब आय अधिक होगी, सपोज that I दस हजार है, लागत मात्र दो हजार है, ठीक है, तो जो आय है वो लागत से पाँच गुना ज्यादा है, मतलब यहाँ पर पाँच गुना ज्यादा प्रॉफिट हो रहा है, तो उद्योग हंड्रेड परसेंट यहीं स्थापित होगा। ठीक है, कारखाना उस बिंदु पर स्थापित होगा जहाँ अधिकतम लाभ की प्राप्ति होगी, अर्थात कुल आय एवं लागत का धनात्मक अंतर सर्वाधिक होगा। ठीक है भाई, उद्योग कहाँ पर या कारखाना कहाँ पर स्थापित होगा? जहाँ पर अधिकतम लाभ की प्राप्ति होगी, कुल आय एवं लागत का धनात्मक अंतर सर्वाधिक होगा। ठीक है, तो ये बातें आपको अच्छे से ध्यान में रखनी है।
स्मिथ ने बाजार प्रतिस्पर्धा सिद्धांत के अनुसार क्षेत्रीय मांग को प्रभावित करने वाले तत्वों एवं औद्योगिक स्थापना पर उनके प्रभावों का विश्लेषण करने का प्रयास किया है। स्मिथ ने बाजार प्रतिस्पर्धा सिद्धांत के अनुसार क्षेत्रीय मांग को प्रभावित करने वाले तत्वों एवं औद्योगिक स्थापना पर उनके प्रभाव का विश्लेषण करने का प्रयास किया है। तो ये बात ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ज्यादा थी जो मैंने आगे बता दिया आपको। अब हम बात करते हैं हुबर का न्यूनतम परिवहन लागत सिद्धांत। देखो हुबर महोदय ने क्या दिया, न्यूनतम परिवहन लागत सिद्धांत दिया। कब दिया? 1948 में दिया, अपनी पुस्तक लोकेशन ऑफ इकोनॉमी एक्टिविटी में। हुबर महोदय ने एक किताब छापी थी जिसका नाम था लोकेशन ऑफ इकोनॉमी एक्टिविटी, और इस किताब में उन्होंने 1948 में न्यूनतम परिवहन लागत सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। और, और जो ये हुबर का न्यूनतम परिवहन लागत सिद्धांत है ना, ये वेबर का जो न्यूनतम परिवहन लागत सिद्धांत है, इसमें क्या है, एक तरीके से सुधार है। हुबर महोदय ने, अ, क्या किया था, वेबर का जो सिद्धांत था न्यूनतम परिवहन लागत सिद्धांत, उसमें क्या किया था, सुधार किया था। तो आपको ये बात ध्यान रखनी है कि हुबर महोदय ने अपनी पुस्तक लोकेशन ऑफ इकोनॉमी एक्टिविटी में वेबर महोदय का न्यूनतम परिवहन लागत सिद्धांत में क्या किया था, सुधार किया था। इसी क्रम में इन्होंने परिवहन लागत को अधिक वास्तविक रूप से अपनाया तथा स्थानीयकरण में उत्पादन लागत पर ध्यान केंद्रित करते हुए तीन प्रकार की लागत बताई। ध्यान रहे, हुबर महोदय ने टोटल तीन प्रकार की लागत बताई थी। सबसे पहली आती है कच्ची सामग्री एकत्रित करने पर लागत, दूसरा आता है उत्पादन प्रक्रिया की लागत, और तीसरा आता है उत्पादित वस्तु को बाजार तक पहुँचाने की लागत। तो हुबर महोदय ने क्या किया, इन तीन प्रकार की लागतों की बात की थी। क्वेश्चन आ जाता है कि हुबर महोदय ने निम्नलिखित में से कौन-कौन सी लागतों पर विचार किया था। तो एक था कच्चे सामान को एकत्रित करने में जो लागत लगती है, दूसरा था उत्पादन प्रक्रिया में जो लागत लगती है, और तीसरा था उत्पादित वस्तु को मार्केट तक पहुँचाने में जो लागत लगती है। ठीक है, हुबर महोदय का जो न्यूनतम परिवहन लागत सिद्धांत है वो वेबर महोदय का न्यूनतम परिवहन लागत सिद्धांत का ही क्या है, संशोधित रूप है। ठीक है, उपरोक्त लागतों के अध्ययन से तथ्य सामने आता है कि वस्तु लागत दो प्रकार की होती है। पहला परिवहन लागत होती है, कच्ची सामग्री एकत्रित करने की लागत और उत्पादित वस्तु को बाजार में पहुँचाने की लागत, और इसके बाद आता है उत्पादन प्रक्रिया की लागत। ठीक है, तो हुबर महोदय ने ओवरऑल ये ध्यान रखो कि टोटल तीन प्रकार की लागतों की बात की थी। पहला कच्ची सामग्री एकत्रित करने की लागत, दूसरा उत्पादित प्रक्रिया की लागत और तीसरा है उत्पादित वस्तु को मार्केट तक पहुँचाने की लागत। ठीक है भाई, कच्चा माल आपने इकट्ठा किया तो इसमें भी ट्रांसपोर्ट का, लोगों का बहुत सारा खर्चा लगता है। फिर इसको आपने फैक्ट्री तक पहुंचाया, ठीक है, तो यहाँ पर इकट्ठा कर रहे हो, फिर इसको फैक्ट्री तक पहुँचा रहे हो, तो इसमें एक लागत लग रही है। फिर यहाँ पर आपका जो कच्चा माल था उसको क्या किया गया, पक्के माल में तैयार किया गया, तो यहाँ पर एक लागत लग रही है। फिर इस माल को मार्केट तक पहुँचाया गया, ठीक है, और मार्केट में हर एक दुकान तक पहुँचाया गया, ग्राहक तक पहुँचाया गया, तो इसमें एक लागत लग रही है जिसको तीसरी लागत बोलते हैं, उत्पादित वस्तु को बाजार में पहुँचाने की लागत। तो इस तरीके से ये हमारा इंडस्ट्रियल ज्योग्राफी के इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक थे, हुबर का, वेबर का, और सॉरी हुबर का, लॉस का और स्मिथ का। ऑलमोस्ट आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, तो प्लीज एक बार कमेंट सेशन में कमेंट करके बताएँ कि यदि देखो क्वेश्चन इन तीनों में यहीं से बनेंगे, तो यदि यहाँ से क्वेश्चन बनता है तो आप हंड्रेड परसेंट ठीक करोगे या नहीं करोगे, आपको अच्छे से समझ में आया या नहीं आया, प्लीज कमेंट सेशन में कमेंट करके जरूर बताएँ। मैं इंतजार कर रहा हूं आपके रिप्लाई का, तो प्लीज जल्दी फीडबैक दें मेरे को। जल्दी जल्दी रिप्लाई दो, ठीक है। तो अब हम कल वाली क्लास में नेक्स्ट यूनिट स्टार्ट करेंगे, ट्रांसपोर्ट ज्योग्राफी या फिर ट्रेड ज्योग्राफी, इन दोनों में से किसी एक को स्टार्ट करेंगे हम। और जो औद्योगिक प्रदेश है उसको हम सबसे लास्ट में पढ़ेंगे। भारत के जितने औद्योगिक प्रदेश हैं, विश्व के जितने औद्योगिक प्रदेश हैं, इन सभी को हम आपस में मर्ज करके पढ़ेंगे, ठीक है। तो उससे क्या है, कभी कंफ्यूज नहीं होंगे आप, ठीक है प्यारे साथियों। तो गुड नाइट आप सभी को, और मस्त तरीके से कंटिन्यू कर दो पढ़ाई को। और आज मैं या कल में मैं एक वीडियो बनाऊँगा जिसमें मैं बात करूँगा कि हम ज्योग्राफी में किस तरीके से पढ़े कि बहुत अच्छा स्कोर हो जाए, ठीक है। Thanks देखने के लिए, बाय।